देख रहे हैं चोहन वीडियो और आज की वीडियो में हम बात करेंगे पांच नई नोटिफिकेशन के बारे में जिसमें दिसम्बर एक्जाम रिजल्ट की फर्स्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे उसके उपर कुछ इस्टुएंट की तरफ से कुछ कोस्चन भी पूछ को जरूर देखें अनक एडमी में एससी एक्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो एससी एक्जाम का जो कोर्स है उसका सब्सक्रिप्शन की फीस बढ़ने वाली है तो इसलिए आप तुरंत ही PC 2021 कोर्ड जो की आपको यहां पर रेड से दिखा हुआ आ रहा है PC 2021 कोर्ड भी दिया जाता है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा तो प्राइज हाइक होने से पहले यान की प्राइज बढ़ने से पहले आप अनक एडमी का सब्सक्रिप्शन ले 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 जिए PC 2021 कोर्ड का इस्तमाल करते हुए प्राइज हाइक और एससी सब्सक्रिप्शन ले लिजिए इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलिए और वहाँ पर से आप इस पर क्लिक करके PC 2021 कोर्ड का इस्तमाल करके आप 10% डिसकाउंट ले सकते हैं और प्राइज हाइक होने से पहले Unacademy का सब्सक्रिप्सन ले लीजिए, आपको PC 2021 Code का इस्तमाल करना है, जब आप PC 2021 Code का इस्तमाल करेंगे तो आपको 10% डिसकाउंट भी दिया जाएगा, तो इसलिए तुरंत ही आप आज ही SSC एक्जाम का सब्सक्रिप्सन Unacademy का ले लीजिए, ताकि प्राइस जब को उससे पहले ही आपके वास अनकैडमी का सब्सक्रिप्शन SST exam कर रहे तो वीडियो की सुरुवात करते हैं और पहली update के बार में बात करें तो आपके लिए December 2021 exam result की पहली update कल सामको 24 मार्थ 2022 को update कर दी गई थी इसका link मैंने अपने टेलिग्राम चैनल पर भी डाल दिया है आप वहाँ पर से भी चेक कर सकते हैं और description box में अलग से भी इसका link जारी मैंने कर दिया है वहाँ पर से भी आप इसको एक बार अपना result को चेक कर सकते हैं यह पहली update है यानि कि सुरुवात में जिन इस्टुएंट्स ने अपना एक्जाम दिया होगा सुरुवात के कुछ दिनों में तो उनका result यहाँ पर आपको नजर आ सकता है धीरे धीरे करके जैसा कि यहाँ पर पहला point जो है वो लिखा भी हुआ है remaining result of term and assignment, practical and project award is a continuous process and will be updated soon यानि कि अगर किसी student का, term and assignment का, practical का, project का result में अभी update नहीं हुआ है तो यह continuous process जैसा कि अभी आप जानते कि December 2021 के exam इस समय भी चल रहे है और 11 अपरेल तक चलेंगे तो यह continuous process अब आप देखेंगे कि 2 या 3 दिन बाद एक और इसकी update देखने को मिलेगी और लगातार अब 1-2 महीने कम से कम इसकी updates लगातार आती रहेंगी तो आप इसको देख सकते हैं यह पहली update लेकिन आ चुकी है और आपका December 2021 का जो exam result है वो update होना अब शुरू हो चुका है इसके बाद student की तरफ से यह भी कहा गया कि अभी IGNU की जो website है वहांपर इसको update नहीं किया गया है तो IGNU की website में आज इसको update रिजट कर दिया जाएगा आप इसको चेक कर पाएंगे लेकिन December exam result की first update को जारी कर दिया गया है जिसको आप यहाँ पर से देख सकते हैं इगनु की website पर भी आज यहाँ पर update इसको कर दिया जाएगा तो इस पर आपको चिंता करने की जरुत नहीं है यह बिल्कुल genuine result है अभी निश्चित तोर पर ऐसा हो सकता है कि ज़्यादा तर इसे होंगे जिनका result अभी update नहीं हुआ होगा जिनका आ रहा होगा कि result enrollment number not found क्योंकि जब आपका एक subject के दो subject का exam का result आता है उसके बाद ही आपको इसमें जो आप समिट करते हैं उसमें इसमें नजर आएगा तो इसलिए आपको थोड़ा इंतिजार और करना होगा लेकिन first update जारी की जा चुकी है और आप इसको चेक कर पाएंगे मेरे telegram चैनल पर अब second update के बार में बात करते हैं second update के बार में बात करते हैं और beard entrance test 2022 को भी जारी कर दिया गया उसका notification जारी किया जा चुका है 23 मार्च 2022 से लेकर 17 अपरेल 2022 तक आप January 2022 सेशन में अगर beard entrance exam देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं application form आप 17 अपरेल 2022 तक भर पाएंगे इसके उपर मैं एक separate video भी बनाऊंगा जिसमें क्या eligibility है किस तरीके से का आगे क्या क्या होगा beard में तो उसके बार में आपको जानकारी दूँगा लेकिन आपके लिए beard entrance test 2022 जनवरी 2022 सेशन के लिए उसकी application form जो वो निकाला जा चुका है और 17 अपरेल 2022 लास्ट डेट है तो आप इसको भर सकते हैं अगर आप beard entrance test देने में beard इगनू से करने में interested अब नेक्स अपडेट के बार में बात करते हैं आज 25 मार्च 2022 है और जनवरी 2022 सेशन के लिए रिरेजिस्टेशन करवाने की आज लास्ट डेट है तो अगर आपने अभी तक रिरेजिस्टेशन नहीं करवाया है जनवरी 2022 सेशन का तो आप इसको रिरेजिस्टेशन को जरूर करवाए 25 मार्च 2022 आज लास्ट डेट है अगर आगे आगे extend नहीं होता है रिरेजिस्टेशन की लास्ट डेट तो उसके बाद फिर आप 6 महीने बाद ही re-registration कर पाएंगे तो अगर आप eligible है January 2022 का re-registration करवाने के लिए तो आप re-registration जरूर करवाएं अब next update के बार में बात करते हैं इगनू के admission लेने की online भी और open distance learning mode में की program में भी last date जो है without late fees 25 March 2022 है तो अगर आप admission लेना चाहते हैं January 2022 के admission cycle में तो 25 March 2022 यानि की आज last date है आज राद तक ये portal खुला रहेगा और उसके बाद फिर बंद हो जाएगा तो अगर आप इसमें admission लेना चाहते हैं इगनू में admission लेना चाहते हैं January 2022 में तो आप admission ले सकते हैं पर एक ही जौर बता दू कि इस समय certificate और semester based program जो हैं उनके लिए admission बंद हो चुका है तो आप अगर admission लेना में इंट्रेस्टेड हैं तो आप admission ले सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही वीडियो आपको पसंदा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए सेरी जरूर कीजिए